एक बार फिर से स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel physical education with Nikhil में। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है meaning and functions of skeletal system. तो वीडियो शुरू करने से पहले यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। शुरुआत skeletal system के मीनिंग से करते हैं। skeletal system वो सिस्टम है जिसमें हमारी bones, joints और connective tissues आते हैं जो कि हमारे स्केलेटल मसल को attachment प्रोवाइड करते हैं और इसमें cartilage, टेंडन, लिगामेंट ये सभी इंक्लूडेड होते हैं। यानी skeletal system हमारी bones, joint, connective tissue, cartilage, tendon, ligament का एक सुमेल है। अगर हमारा स्केलेटल और muscular system प्रॉपरली वर्क करता है तो हमारी बॉडी की एफिशिएंसी इंप्रूव होगी। यानी अगर हमारा स्केलेटल और muscular system अच्छे से काम कर रहा है तो हम किसी भी काम को लेस एनर्जी में परफॉर्म कर सकेंगे, इकोनॉमिकली परफॉर्म कर सकेंगे। skeletal system हमारी बॉडी का सेंट्रल फ्रेमवर्क माना जाता है क्योंकि skeletal system के कारण ही हमारी बॉडी अच्छे से स्टैंड कर पाती है। अगर skeletal system नहीं होगा तो हमारी बॉडी का अच्छा स्ट्रक्चर होना भी मुमकिन नहीं है। skeletal system को musculoskeletal system के नाम से भी जाना जाता है। आगे हम skeletal system के फंक्शंस को भी देख लेते हैं। तो इसका सबसे पहला और सबसे अहम फंक्शन है protection. Skeletal system जो है वो हमारे इंटरनल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करके रखता है, जिससे कि इंजरी से बचाव होता है। फॉर एग्जांपल, स्कल की जो bones होती हैं वो हमारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करके रखती हैं। इसी तरह से रिब्स की जो बोन होती हैं, रिब केज होता है, वो हमारे हार्ट और लंग्स को प्रोटेक्ट करके रखता है। दूसरा फंक्शन है movement. Skeletal system के कारण ही हमारी बॉडी फ्रीली मूव कर पाती है और bones और joints की मदद से हम अपनी बॉडी को मूव कर पाते हैं। तीसरा फंक्शन है manufacture. हमारे शरीर में कई bones के अंदर बोन मैरो प्रेजेंट होता है जो कि red blood cell, white blood cell और प्लेटलेट्स को प्रोड्यूस करने में मदद करता है और इनकी मदद से ही हमारी बॉडी अच्छी तरह से वर्क कर पाती है। चौथा पॉइंट है Store. Bones के अंदर कैल्शियम, मिनरल, फास्फोरस, आयरन और पोटेशियम पाया जाता है जो कि हमारी बॉडीली फंक्शंस के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। पांचवा फंक्शन है support.
Bones और cartilage हमारी बॉडी को Support देने का काम करते हैं। इनकी मदद से ही हमारी बॉडी जो है वो स्टैंड कर पाती है। हम अपनी बॉडी को अच्छी तरह से स्टैंड कर पाते हैं, अपने पैरों पर खड़े हो पाते हैं। सिक्स्थ फंक्शन है Body Shape. Skeletal system के कारण ही हमारी बॉडी को एक शेप मिलती है, क्योंकि वो हमारी बॉडी का ढांचा है, इसलिए ये हमारी बॉडी को एक आकार देने का काम करता है। तो हम कह सकते हैं कि skeletal system के कारण ही हमारी बॉडी करेक्ट शेप में आ पाती है। सातवां और आखिरी फंक्शन है Act As A Lever. हमारे शरीर में मौजूद हड्डियां एक लीवर का काम करती हैं, जो कि मसल की Movement करने में मदद करती हैं। Bones और joints के कारण ही हमारी बॉडी एक लीवर की तरह काम कर पाती हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको आज का टॉपिक क्लियर हो गया होगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एक बार चैनल पर भी विज़िट ज़रूर करें, वहाँ पर हमने डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स की अलग-अलग प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching and take care.